भाजपा नेता नंदराम गुर्जर ने चुनाव लड़ने की जताई इच्छा, गिनाए सरकार के विकास कार्य। खबर करहाल से है, जहां भाजपा पिछड़ा वर्ग के गोरस मंडल अध्यक्ष नंदराम गुर्जर जी ने विजयपुर विधानसभा को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने बताया कि इस बार श्योपुर जिले से दोनों विधायक भाजपा से चुने जाएंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह प्रदेश में इतना अच्छा कार्य कर रहे हैं जो कोई सरकार नहीं कर सकती है और उन्होंने क्षेत्र के सांसद नरेंद्र सिंह तोमर के भी विकास कार्य गिनाए। बताया कि नरेंद्र सिंह जी की वजह से हमारी गिर नस्लों की गायों की पहचान देश भर में हो रही है। नंदराम जी ने अपने गुर्जर समाज को लेकर भी प्रतिक्रिया दी है। कहा कि हमारी जनसंख्या भी विधानसभा में बहुत है और सभी समाज से हमारा भाईचारा है। इस बार सरकार को हमारे समाज से भी किसी व्यक्ति को विधायक का टिकट दिया जाना चाहिए।
साथ मौजूद हैं गोरस से नंदाराम गुर्जर जी, जो कि गोरस मंडल भाजपा के गोरस मंडल से ओबीसी मंडल अध्यक्ष हैं, बीजेपी की बड़ी ही काबिल नेता हैं और सिंधिया जी खेमे से माने जाते हैं। 2020 में सिंधिया जी के साथ इन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। जी नंदा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है विक्की भाई। आपने आज मुझे fast samachar पर बोलने का मौका दिया और इसी के साथ में जन्माष्टमी और गणेश चतुर्थी की पूरे जिलेवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं।
नंदराम जी, आप बीजेपी से नेता हैं। 2020 में सिंधिया जी के साथ कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। कैसा अनुभव रहा है बीजेपी में आपका?
हमें सिंधिया जी के साथ रहना है और जहां भी सिंधिया जी जाएंगे उनके साथ रहेंगे। मैं क्या, पूरा ग्वालियर संभाग का गुर्जर समाज भी सिंधिया जी के साथ रहेगा।
विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, कुछ ही समय में आचार संहिता भी लग जाएगी। क्या तैयारियां तैयारियां हैं आपके इस पूरे विधानसभा में बीजेपी को लेकर? क्या लगता है कि बीजेपी इस बार सीट दोबारा निकाल पाएगी यहाँ से?
बीजेपी की यह श्योपुर और विजयपुर दोनों सीट विजयपुर बीजेपी में जाएगी, ये मैं आपसे दावे से कहता हूँ। बीजेपी में कोई फूट नहीं है, सब सिंधिया जी के साथ हैं। नरेंद्र सिंह तोमर जैसे नेता हैं हमारे, तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे दोनों सीटें हमारी झोली में जाएगी।
आप सर जिस जगह के निवा, निवास करते हैं, यहाँ की गिर की नस्लें पूरे madhya pradesh में इस ब्लॉक में सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं। गिर की नस्लें की जो गायें हैं, उसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है उनके उत्थान, उनके विकास के लिए?
ये बात सही है, madhya pradesh में नहीं पूरे भारत में सबसे गिर नस्ल की गाय madhya pradesh के श्योपुर ज़िले के करहाल ब्लॉक में पाई जाती है। इसके प्रयास हमारे केंद्रीय मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर प्रयास में लगे हैं। जब भी वो दिल्ली से चलते हैं उनका गोरस ही सभा होती है और उन्होंने अभी गई साल मालव डेयरी नाम से दूध की डेयरी खोली है, उससे हमको अच्छा भाव मिल रहा है। और भारत में जो एक हरियाणा में और एक गुजरात में और तीसरा अपने श्योपुर ज़िले में कृत्रिम गराधाम बहुत बड़ा खोलने जा रहे हैं। भारत में तीसरा यही श्योपुर ज़िले में खोलने जा रहा है। ये माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी की कृपा से हो रहा है और उनको संज्ञान में है।
क्षेत्रीय सांसद नरेंद्र सिंह तोमर जी ने आप कह रहे हैं काफ़ी सारे गिर की नस्लों के लिए काफ़ी सारे प्रयास किए हैं और विकास भी किए हैं। फिर सर क्या कारण है कि ये सारी गायें सड़कों पर विचरण करती रहती हैं, कभी-कभी दुर्घटनाओं का भी शिकार हो जाती हैं। इनके निवास के लिए कोई ऐसी गौशाला या जो भी इनके लिए जगह बनाई जाती है, वो क्यों सरकार सर नहीं बना पा रही है गोरस जैसी जगह में?
देखो धीरे धीरे प्रयासत हैं, माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी के संज्ञान में है और वो जल्दी ही यहाँ पर श्योपुर ज़िले में गौ अभ्यारण्य भी बनाने जा रहे हैं। ये दिल्ली तक की सब लोग लगे हैं और जल्दी से जल्दी मेरा कहना है कि यहाँ पर गौ अभ्यारण्य बन जाएगा तो ये सड़कों में घूमने वाली गाय भी नहीं मिलेगी। और माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी ने, किसी भी नेता ने आज दिन तक इस गिर नस्ल की गाय का मुद्दा नहीं उठाया है। केवल एक ऐसा नेता है नरेंद्र सिंह जी जिनने हमारी पहचान भारत में नहीं विदेश तक गिर नस्ल की गाय की पहचान बनाई है। या हमारा ये घी विदेश तक पहुंच चुका है।
नंदराम जी कह रहे हैं कि जो माननीय सांसद हैं यहाँ से नरेंद्र सिंह तोमर जी, इन्होंने इनके जो गिर नस्ल की गाय है उनका घी और उनकी पहचान विदेशों तक पहुँचा दी है। ये बड़े ही गर्व की बात है इनके लिए भी। सर एक मुद्दा और है यहाँ से, आप जहाँ रह रहे हैं ये वन ग्राम माने जाते हैं, ऐसे बीस वन ग्राम हैं। पिछली बार जब विधानसभा चुनाव थे तो आपने इसकी मांग शिवराज सिंह चौहान जी के यहाँ रखी थी और ये एक मुद्दा भी बना था कि इन वन ग्राम को कब राज्यसभा ग्राम बनाया जाएगा। उन्होंने भी घोषणा की थी कि जल्दी इनको बना दिए जाएंगे और आपने अभी तक ये ग्राम वन ग्राम ही है, राज्यसभा ग्राम तो ये हुई नहीं है।
ये क्या है कि डेयरी का काम हो चुका है और कृत्रिम गराधाम का गायों के लिए हो चुका है और इसमें चुनाव से पहले पहले हमारी उम्मीद है कि ये सभी ग्राम राज्यसभा ग्राम घोषित हो जाएंगे।
ये बात सर सही है, घोषणा हुई थी इसकी?
हाँ, ये बात सही है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कराल सभा में ये घोषणा की थी और उसी घोषणा में ये सभी समाज के ये बीसों ग्राम के लोग भाजपा को वोट दिया था, इसलिए सीताराम आदिवासी चुनाव जीते हैं।
घोषणा तो सर नगर पंचायत बनाने की भी कराल की काफ़ी वर्षों पहले हुई थी।
अभी कराल में क्या है कि नियम में नहीं है अभी, जब नियम में आ जाएगी तो उसी को वो नगर पंचायत बना दी जाएगी।
एक और बात है सर, यहाँ पे आप जो बीजेपी से सर बीजेपी में लोग ज्वाइन हुए हैं सिंधिया जी के साथ 2020 में पार्टी छोड़ गए थे कांग्रेस की, क्या हुआ है सर कि ऐन वक्त जब चुनाव आ गए हैं तो बीजेपी से ये दोबारा कांग्रेस की तरफ अपना रुख करने लगे हैं और बीजेपी पार्टी को खाली कर रहे हैं?
ये तो वो कहावत है भरत जी वाली, जब राम जी वनवास गए थे तो भरत जी को कहा कि मेरी जनता सुखी रहना चाहिए, इसलिए वो लोग वैसे लोग जा रहे हैं। नहीं, सिंधिया जी जैसा नेता, जब सिंधिया जी कांग्रेस में थे तो सिंधिया जी के बल पे कांग्रेस की सरकार बनी, ऐसे बड़े नेता को इन्होंने दरकिनार कर दिया तो फिर क्या कर सकते हैं।
बता रहे हैं सर कि चुनाव के ऐन वक्त पे ही जो लोग कांग्रेस से बीजेपी में गए थे उनके रोज बयान आ रहे हैं कि भाजपा की रीति नीति हमें पसंद नहीं आई है, रस्म रिवाज पसंद नहीं आए हैं। ये सब सर उन्हें चुनाव की वक्त ही क्यों ये रीति रिवाज याद आ रहे हैं?
ये गलत है, भाजपा की रीति रिवाज ऐसी है, ये भ्रष्टाचार की भी बात करते हैं, बीजेपी ने भ्रष्टाचार मुक्त किया है, किसान सम्मान निधि उसके खाते में आती है और आवास के जो पैसे आते हैं वो भी खाते में आते हैं और लाडली बहना के पैसे आते हैं वो भी खाते में आते हैं, छात्रवृत्ति आती है वो भी खाते में आते हैं। अब आप बताइए कि भ्रष्टाचार कहाँ हो रहा है? ये
भ्रष्टाचार की तो बात सर अगर आप करें तो परसों ही आपकी एक shivpuri जो निकटतम जिला है उसके जो विधायक है वीरेंद्र रघुवंशी, उन्होंने भी पार्टी से इस्तीफा दिया है बीजेपी से और बहुत बड़ा आरोप सिंधिया खेमे पर लगाया है कि सिंधिया खेमे की जो जोड़ तोड़ की राजनीति है, जो जोड़ तोड़ की सरकार है, वो परम भ्रष्टाचार है, पचास परसेंट कमीशन से नीचे काम नहीं करती है।
भ्रष्टाचार
प्रभारी मंत्री सिसोदिया पे भी कई आरोप लगाए हैं।
नहीं, नहीं, ये गलत है। ये रघुवंशी जी पहले भी पार्टी छोड़कर गए हैं, पहले भी ये कांग्रेस में थे, फिर बीजेपी में थे, फिर बीजेपी में चले गए। ऐसे नेताओं का क्या है? ये सिंधिया जी पे आरोप लगाना सरासर गलत है।
सर एक चीज़ और देखने को यहाँ क्षेत्र में मिली है, हम भी लगातार सर्वे कर रहे हैं इन चीज़ों के, कि कुछ आदिवासी वोट बैंक इस बार बीजेपी से कटता जा रहा है। सीताराम आदिवासी जी से भी कुछ लोग संतुष्ट नहीं हैं, वो आ, वो भी एक बगावत के स्वर उनके देखने को मिल रहे हैं। क्या कहते हैं सर आप इस बात पे कि अब की बार मुझे अब की बार इतना आसान रहेगा क्या मुकाबला?
देखो, हमारे मुख्यमंत्री जी शिवराज सिंह जी के संज्ञान में है, हमारे यहाँ आदिवासियों को कांग्रेस पहले जोड़ती आती थी, उन्होंने टिकट नहीं दिया। हमारे मुख्यमंत्री जी ने, हमारे माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी ने, सिंधिया जी ने आदिवासी को टिकट दे करके और भाजपा का नाम किया है।
हमारे हमारे
ये कहने के लिए कांग्रेस के हैं, आदिवासियों के हित के लिए नहीं है। देंगे शिवराज सिंह। और कांग्रेस तो एक ही को देती रहती है, कांग्रेस का तो ये नियम है। यहाँ बीजेपी में ऐसा नियम नहीं है, जो जीतने लायक होता है उसी को टिकट दिया जाता है।
मंत्री अमित शाह जी लगातार madhya pradesh के दौरे पर हैं। हमारे ही कुछ पत्रकार बंधुओं द्वारा उनसे पूछा गया कि मुख्यमंत्री का चेहरा इस बार कौन होगा। पिछली बार हर चुनाव में शिवराज सिंह जी चौहान जी नेतृत्व करते थे, इस बार उनको थोड़ा सा दूर रखा जा रहा है, उनके चेहरे को माना तो डिक्लेयर नहीं किया जा रहा है। क्या कहते हैं चेहरा बदलने पर सर आप?
हमारे भाग्यशाली हैं हम, जो हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी हमारी धरती पर पधार रहे हैं, उनका मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। और मुख्यमंत्री की जहाँ तक बात है तो शिवराज सिंह चौहान ही मुख्यमंत्री फिर बनेंगे और बहुत अच्छे नेता हैं। उन वो तो है ही भाग्यशाली, जब सरकार रिपट हो गई फिर भी वो मुख्यमंत्री बने, तो अब क्यों नहीं मुख्यमंत्री बनेंगे? शिवराज सिंह मुख्यमंत्री बनेंगे। उनकी योजना बहुत अच्छी योजना है, वापिस शिवराज सिंह ही मुख्यमंत्री बनेंगे।
आप कह रहे हैं सर शिवराज सिंह चौहान जी बहुत अच्छे मुख्यमंत्री हैं, बहुत अच्छी सरकार चलाते हैं, बहुत अच्छा संगठन है, यही कहना है आपका?
जी।
तो सर आप अगर लोकलिटी की स्थानीय बात करें तो पिछले 2022 के चुनाव में आप जनपद अध्यक्ष ही कैसे बीजेपी के पाले में नहीं जा पाई?
आपके जनपद वो स्थानीय नेताओं के कारण नहीं जा पाई और छोटे नेताओं को है ना, बड़े नेता चाहते नहीं है लोकल के, इसलिए वो उससे चुनाव हार गए। नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं है, नहीं तो चुनाव में हम हारते नहीं।
स्थानीय नेताओं के बारे में आपने कहा सर, स्थानीय नेता ऐसे क्या उनने कर दिया, आप थोड़ा संक्षेप में बताएँगे?
अब वो समय आएगा जब बताएँगे, और हमारी संज्ञान में है और ऐसा नहीं करना चाहिए, पर ये बहुत बड़ा घातक हुआ है। ये स्थानीय नेताओं के कारण ही हम जनपद का उपाध्यक्ष का चुनाव हारे हैं।
विधानसभा चुनाव में सर अगर बीजेपी सीताराम आदिवासी जी को ही दोबारा टिकट देती है तो क्या मानते हैं सर इस बार जीत हासिल हो पाएगी या कांग्रेस के पाले में सीट चली जाएगी?
देखो, टिकट किसी का भी हो, बीजेपी एक है। टिकट मिलने के बाद में सब अभी हमारा हक है मांगने का। टिकट मिलने के बाद पूरी बीजेपी संगठन से संगठन से चुनाव लड़ेगी और चुनाव जीतेगी।
इस बार सर ग्वालियर चंबल संभाग में चौंतीस सीटों में से बीजेपी कितनी सीटें सर कवर करेगी, जबकि अब तो सिंधिया जी भी बीजेपी के साथ हैं?
पहले से ज़्यादा सीटों को जीतने का संभावना है, पहले से ज़्यादा सीटें जीती जाएगी।
विधायकों की सर पहले ही सूची जारी हुई है, पहली सूची जारी होने के बाद ही नेताओं का पलायन शुरू हो गया, नेताएँ पार्टियाँ छोड़ने लगे हैं। दूसरी सूची जारी होने के बाद सर क्या ऐसा श्योपुर में देखने को नहीं मिलेगा कि श्योपुर के नेता पलायन कर जाएँ?
नहीं, श्योपुर में ऐसा कुछ नहीं है और पूरे madhya pradesh में ऐसा नहीं है। ये तो क्या है, टिकट एक को मिलता है, सभी तो विधायक बन नहीं पाते हैं, इसलिए बीजेपी का संगठन मजबूत है। इससे जाने से कोई बीजेपी को फर्क नहीं पड़ता है। ऐसे तो जाते रहते हैं, आते रहते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और बीजेपी का संगठन मजबूत है, ताकत से चुनाव लड़ेगी। और सिंधिया जी के और हमारे माननीय नरेंद्र सिंह तोमर के उसमें संध्यान में चुनाव लड़ेगी।
लाडली बहना योजना में सर मुख्यमंत्री जी ने अभी बारह सौ पचास रुपये की घोषणा कर दी है और आने भी लगे हैं खाते में। कांग्रेस कह रही है कि ये हमारी नकल कर रहे हैं और चुनावों में इनके पास कुछ बचा नहीं है तो हमारी पॉलिसियों को कॉपी किया जा रहा है। क्या कहते हैं सर इस बारे में?
देखो, मैं बताऊं, ये कांग्रेस का काम है।
अब शिवराज जी करते हैं तो क्या कहते हैं कि वो पैसे लौटा रहे हैं। तो कमलनाथ जी ने तो दस घोषणा कर दी ना, वो कहाँ से लौटा रहे हैं? वो तो नकल तो कमलनाथ जी कांग्रेस सरकार कर रही है, शिवराज नहीं कर। शिवराज जी ने ऐसा काम किया है हमारे आदिवासी बहनों को लिए एक हज़ार रुपया कम से कम पाँच वर्ष से चालू है, उनकी कुपोषण के लिए दिया जा रहा है। वो अक्षम सक्षम हुए हैं, बहुत अच्छा काम हुआ है, उनके बच्चे पालने के लिए काम दिया है, इसलिए वो देते हैं। तो वो यही बात कहते हैं कांग्रेस तो कि भाई वो तो फ्री में लौटा रहे हैं। तो भैया आप लाइट फ्री कर रहे हो, आप सब चीज़ फ्री करो, तो आप क्यों कर रहे हो?
सर, चुनावों के संदर्भ में एक और नैरेटिव यहाँ चल रहा है कि सर आप भी चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं। हमने अभी कई लोगों से चर्चाएँ की आपके आने से पहले, तो वो कह रहे हैं कि वो तो स्वयं ही चुनाव लड़ सकते हैं।
देखो, ऊपर तक जो नेता हैं, हम ज़मीनी नेता हैं, जो हमारे सिंधिया जी को, हमारे माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी को, ये सर्वे में हमारा नाम होता तो हम भी टिकट के उस लाइन में आते हैं। इसलिए हम हमको घर पे भी आकर सभी लोगों से हमारा व्यवहार है, इतना हमारा काम है, इसलिए हमको कहते हैं भाई आप आपको टिकट नहीं मिला तो आप भी चुनाव लड़ें।
तो सर, अगर ये सारे सर्व समाज के लोग आपके यहाँ आकर कहेंगे तो क्या आप निर्दलीय चुनाव भी लड़ सकते हैं क्या?
क्यों नहीं लड़ सकते हैं? निर्दलीय भी लड़के विधायक बन के भाजपा का सपोर्ट कर सकते हैं।
कुल मिला के यह है कि कैसे भी यहाँ करेंगे भाजपा का ही सपोर्ट, भले ही निर्दलीय क्यों ना हो। ये भाजपा के प्रति इनकी एक बड़ी अच्छी आस्था है। सर, यहाँ से विधायक हैं सीताराम जी, सिटिंग में एमएलए हैं यहाँ पर। क्या विकास कार्य उन्होंने इन पाँच साल के दौरान किए हैं?
देखो, सीताराम जी ने बहुत अच्छा पाँच साल बिताया है। सीताराम जी बहुत अच्छे विधायक हैं, उसने विकास कार्य सब बहुत अच्छा किया है। माननीय उनके करने की ज़रूरत ही नहीं है। उनके जो माननीय हमारे सांसद जी है, उनने करहाल का सब स्टेशन गोरस से आवदा बड़ौदा हमको आधा घंटे का रास्ता सुगम बना दिया है। श्योपुर में मेडिकल कॉलेज बना दिया है। और तो और ग्रामीण क्षेत्रों में चौबीस घंटे लाइट आती है, चौबीस घंटे नल आ रहा है। इससे बड़ी सौगात क्या हो सकती है?
पार्टी को लेकर सर क्या कहते हो, क्या विकास कार्य और यहाँ पे इच्छुक हैं, क्या विकास कार्य और होने चाहिए और क्या विकास कार्य जो होने थे वो नहीं हो पाए इन पाँच साल के दौरान?
मानता हूँ कि हमको ऐसा सांसद इस ज़िले को भाग्यशाली है जो मिला है। पहले साठ साल में जो काम नहीं हुआ, जो माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी ने करके दिखाया है, और रहा काम उनके संज्ञान में है, जल्दी से जल्दी वो भी हो जाएगा।
सिंधिया खेमे से माने जाते हैं सर आप, एक दो कार्य ऐसे बता दीजिए जो सिंधिया के भी हों आपके ज़िले में।
सिंधिया जी जी के तो ऐसे कार्य हैं जो कोई कर ही नहीं सकता। हमारे श्योपुर ज़िले में आवदा डैम उनके पूर्वजों से बनाया गया है, उस डैम से पचास गांवों की सिंचाई होती है। इससे बड़ा बड़ा पुण्य क्या होगा? ऐसे काम करते हैं, छोटे मोटे काम नहीं करते हैं। सिंधिया जी तो उनकी तनख्वाह भी नहीं लेते हैं।
नंदा जी का कहना है कि सिंधिया जी एक बड़ा नाम है और वैसे ही उनके बड़े भी काम है। और नैरेटिव है सर आपकी सरकार को लेके। प्रधानमंत्री मोदी जी आए थे, बड़े सौभाग्य और चीतों की सर सौगात जो उन्होंने दी थी, चीतों की जब सौगात दी थी तो सर दुनिया भर के चैनलों पे दिखाई जा रही थी कि बीजेपी सरकार ने कूनो सेंचुरी में चीते छोड़े हैं और एक बहुत बड़ा इवेंट था और एक तरह से मेला लग गया था। चीतों की मौतें होने लगी हैं अब। चीतों की मौतों को विश्व पटल वाले उन चैनलों पे क्यों नहीं दिखाया जा रहा है सर? तो उनको उस तरीके से मौतों पे भी तो ध्यान देना चाहिए, क्यों ध्यान नहीं दे रही है सरकार?
देखो, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो प्रयास किए हैं उनको लाख लाख बधाई। हमारा श्योपुर ज़िले का नाम विश्व पटल पर किया उन्होंने। और मरने की बात ऐसी है कि जब अपन घर छोड़ के दूसरी जगह जाते हैं तो पानी, हवा सब बदलती रहती है, इसलिए मौतें भी होती रहती है। पर हमारा प्रयास ये है, हमारे माननीय शिवराज सिंह जी, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जल्दी ही यहाँ पर शेर भी ला लाने की कोशिश में लगे हैं।
सर विजयपुर विधानसभा में आपके समाज की भी कोई छोटी भूमिका नहीं है, बीस हज़ार वोट बैंक आप भी रखते हैं। आपका समाज क्या रोल मॉडल के रूप में जाना जाएगा इस बार?
देखो, हमारा विजयपुर विधानसभा में जब भी चुनाव हुए ना, हमारा समाज ही निर्णायक वोट है और किंग मेकर निकल के उभरता है। अब की बार जो नेताओं ने हमको हमको धोखा दिया है उनको धूल चटाने का काम करेंगे। और ये विजयपुर विधानसभा में नहीं, दोनों विधानसभा में गुर्जर समाज ही निर्णायक वोट है। पर इसमें क्या है, इसीलिए तो हमको दुख होता है कि पार्टी ने हमको बड़े पद से नहीं नवाजा जाता है। कराल में, विजयपुर विधानसभा के कराल में क्या है, सोशल मीडिया पर तो खूब चलते हैं पर धरातल पर कुछ नहीं है। हमारे समाज के लड़के अच्छा काम करते हैं, उनको कोई पद नहीं है, इसलिए निराशा हाथ लगती है।
राम जी भी एक दुख व्यक्त कर रहे हैं समाज की, वाकई में जो समाज के एक बड़े चेहरे हैं तो इनकी जिम्मेदारी वही बनती है कि समाज का प्रतिनिधित्व करें। समाज के युवाओं में ये विशेष रोष है कि पार्टी वोट बैंक की राजनीति तो करती है, वोट के लिए तो उनको लुभाती है, लेकिन वो जिम्मेदार पद और जिम्मेदार पदों पर उन्हें कब बैठा लिए, खासी नाराजगी है।
बड़े पद मिलेगी।
अब देखते हैं विधानसभा चुनाव में इनका समाज किस ओर रुख करेगा। ये निश्चित है कि इनका समाज जिस ओर रुख करेगा वो व्यक्ति विधानसभा में जीत हासिल करेगा।
सर।
एक और बात है, राजस्थान में भी आपका बहुत समुदाय निवास करता है। राजस्थान में भी चुनाव है इसी साल। सचिन पायलट जो कि वहाँ के जो एक तरह से रोल मॉडल हैं, युवाओं की पहचान है और बहुत ही अच्छे नेता वहाँ के माने जाते हैं। अगर वो वो कांग्रेस सरकार में है, कांग्रेस से अगर वो प्रचार करने के लिए madhya pradesh में आपके वोट बैंक को रिझाने के लिए आए तो आप समाज के नाते उनको वोट बैंक वोट करोगे या पार्टी में स्थिर बने रहोगे, ये बताइए सर।
देखो, सचिन पायलट साहब बहुत बड़े लीडर हैं। ये तो कांग्रेस का दुर्भाग्य है कि ऐसे नेताओं जैसे सचिन पायलट है, madhya pradesh में ज्योतिरादित्य सिंधिया जी जैसे नेताओं को ठुकरा दे देना इनका दुर्भाग्य है। और ये madhya pradesh में नहीं, सचिन पायलट का तो कम से कम पाँच राज्यों में जनाधार है, पर अब उनकी बात समाज नहीं मानेगा।
तो सर आप अगर वो प्रचार करने आएंगे तो आप कांग्रेस का साथ देंगे या भाजपा का साथ देंगे?
हम भाजपा का साथ देंगे।